हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अभिषेक वर्मा और स्वागत है आपका हमारे चैनल Study Class पे। तो जैसा कि आप थंबनेल देखकर वीडियो देख रहे हैं कि आपको यहां मिलेगा प्रोफेशनल इंग्लिश का blueprint. जी हां, First Year का प्रोफेशनल इंग्लिश विषय का blueprint जो है मैं पूरा बताने जा रहा हूं यूनिट वाइज। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं, डायरेक्टली आपको blueprint बताना। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर इस तरह की इंफॉर्मेशन वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर रखो। आप लोग वीडियो देखते हो पर चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें, मुझे एक मोटिवेशन मिलेगा एक सब्सक्रिप्शन से। तो चलिए बात करते हैं इसके blueprint की। तो सबसे पहले जान लो कि भाई प्रोफेशनल इंग्लिश जो विषय है या आपका जो अंग्रेजी का विषय होता है यह टोटल 25 अंकों का होता है, यह ध्यान रखिएगा। प्रोफेशनल इंग्लिश है, यह विषय दूसरे विषय की तरह नहीं है। इसमें जो परीक्षा होगी वो कितने अंकों की होगी भाई, टोटल जो अंक होंगे इसमें कुल अंक होंगे, मैं हिंदी में लिखता हूं तो आसानी से समझ पाएंगे आप, 25 अंकों की पूरी परीक्षा जो होगी कितने अंकों की होगी, 25 मार्क्स की, ठीक है, 25 मार्क्स का होगा। इसमें समय जो भी मिलता है 3 घंटे, याद रखिएगा, इसमें भी 3 घंटे ही मिलते हैं परीक्षा को हल करने के लिए, ठीक है। अब आप बोलोगे 25 नंबर का 3 घंटे, भाई बहुत बड़ा पेपर होता है इंग्लिश का भी, ध्यान रखना, सिर्फ मार्क्स पे मत जाइए, 2 मार्क्स के लिए बहुत सारा लिखना पड़ता है, ऐसा होता है, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया। अब मैं बात कर दूं यहां पर, तो यहां पर जो यूनिट्स आती है टोटल 5 है, याद रखिएगा, इसमें से टोटल 5 यूनिट्स यानी 5 यूनिट आते हैं, ठीक है। इसमें जो पहली यूनिट है यूनिट 1, जिसका नाम है status of English in India, ठीक है। एक एक करके बता रहा हूं, वीडियो स्किप नहीं करना है, डिटेल में समझो क्योंकि मैं यूनिट भी बताने जा रहा हूं, ठीक है। वीडियो पूरी देखोगे, एक वीडियो देख लोगे, दोबारा फिर इस विषय को देखना भी नहीं पड़ेगा आपको, ठीक है। Status of English in India, ठीक है, तो ये हमारा पहला विषय है। तो इस पहले विषय में से अगर आपको इसकी blueprint चाहिए होगी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक है हमारी, वहां से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो इस blueprint की अगर बात करें status of English in India, तो भाई यहां से जो है आपको एक ही प्रश्न आता है 2 अंक का, ठीक है, याद रखिएगा, 2 मार्क्स का 1 क्वेश्चन, याद रखना, 2 मार्क्स का 1 क्वेश्चन आता है बस इस इकाई 1 से, status of English in India. जानना चाहते हो कि किस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो प्लेलिस्ट चेक करोगे तो प्रोफेशनल इंग्लिश का प्लेलिस्ट मिलेगा, वहां से इकाई 1 का वीडियो देख लेना, ठीक है। दूसरा यहां पे जो दूसरी इकाई है वो है लिसनिंग एंड स्पीकिंग, ठीक है, सुनना और बोलना, ऐसा इस नाम है, लिसनिंग एंड स्पीकिंग, दूसरी इकाई भी यहां पर, ठीक है। तो उस दूसरी इकाई से जो प्रश्न आते हैं वो टोटल आते हैं 4, ठीक है, 4 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं यहां पर, यानी यानी दूसरी इकाई से 4 अंकों के प्रश्न आते हैं, ठीक है। और ये जो 4 अंकों के प्रश्न आते हैं वो कैसे, तो यहां पर आपको मिलेगा एक क्वेश्चन आएगा 2 मार्क्स का और यहां पर आपको 2 क्वेश्चन आएंगे 1 मार्क्स की, यानी कि आपको एमसीक्यू आएंगे, ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ प्रश्न जिसे आप कहते हैं ना, एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, तो एमसीक्यू आएंगे 2 क्वेश्चन, ठीक है, ये ध्यान में रखना, क्लियर, ये हो गया। इसके बाद बात करें तीसरे यूनिट की, थर्ड यूनिट जो है यहां पर वो है रीडिंग। तीसरा यूनिट जो है उसका नाम क्या है, रीडिंग है, ठीक है, तीसरा यूनिट है रीडिंग। अब ये यूनिट जो होती है टोटल 6 मार्क्स की होती है, कितने मार्क्स की होती है टोटल, 6 मार्क्स। भाई रीडिंग जो होती है 6 अंकों की यूनिट होती है, यानी 6 अंकों के प्रश्न ऐसे पूछते हैं, जहां से एक प्रश्न होगा भाई, 1 क्वेश्चन होगा 2 मार्क्स का, यानी अति लघु उत्तरीय, और 1 क्वेश्चन होगा 4 मार्क्स का। भाई एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा यहां से, लॉन्ग मतलब आप इसको शॉर्ट कह सकते हो, दीर्घ उत्तरीय कह सकते हो इसको, लघु उत्तरीय, दीर्घ नहीं दीर्घ उत्तरीय, ठीक है। तो एक 4 नंबर का प्रश्न आएगा और एक 2 नंबर का प्रश्न आएगा, ध्यान रखिएगा। इसलिए 4 2 6 मार्क्स की यूनिट हो गई, 4 मार्क्स की यूनिट हो गई, 2 मार्क्स की यूनिट हो गई, ठीक है, 6 4 10, 10 2 12, तो अभी भी भाई मार्क्स बचे हुए हैं।
फिर चढ़ते हैं भाई यूनिट नंबर फोर के ऊपर, ठीक है। Unit number four, unit number four जो हमारा वो है राइटिंग। यूनिट नंबर फोर जो हमारा राइटिंग है, ठीक है, उसकी बात करते हैं भाई। यूनिट नंबर फोर राइटिंग, तो राइटिंग वाला लेखन वाला यूनिट है। तो यहां से आपको प्रश्न आते हैं भाई आठ नंबर के। कितने अंकों के आते हैं भाई? आठ मार्क्स का पूरा, ये जो पूरी इकाई है चौथी जिसे हम राइटिंग कहते हैं वो आठ नंबर की आती है, एट मार्क्स की। आप सब लोग पेन पेपर लेके लिखते चलिए अपने हिसाब से, मैं तो ऐसे बता रहा हूं फटाफट जल्दी से कि वीडियो को मुझे कट ना करना पड़े, है ना, तो मैं डायरेक्टली बता रहा हूं, तो आप लोग फटाफट ऐड कीजिए। तो राइटिंग जो यूनिट है चौथी इसकी वो आठ नंबरों की आती है, ठीक है, एट मार्क्स। अब यहां पर होता क्या है, अब यहां पर आते हैं भाई एक, मतलब आपको दो प्रश्न आते हैं दो दो मार्क्स के, ठीक है। आपको क्या मिलेगा यहां पर इस इकाई से आपको टू क्वेश्चन मिलेंगे टू मार्क्स वाले, ठीक है, और वन क्वेश्चन मिलेगा कितने मार्क्स का भाई, फोर मार्क्स का, ठीक है। तो टू क्वेश्चन टू मार्क्स के, टू टू जा फोर मार्क्स, और एक क्वेश्चन फोर का, फोर फोर एट, यानी कि आठ नंबर का यहां पर हो गया। और बात करें अंतिम जो पांचवी इकाई है भाई, यूनिट नंबर फाइव जिसे वोकैबुलरी कहते हैं, वोकैब वाला है ना, वोकैबुलरी वाला जो है, और ग्रामर सेक्शन भी यहीं से, वोकैबुलरी और ग्रामर, ठीक है, और व्याकरण भी यहीं से आता है, ठीक है। तो वोकैबुलरी और ग्रामर वाला जो यूनिट है पूरी तरह से ये पांच नंबर का है। कितने मार्क्स का यूनिट है ये? पांच, ठीक है। पहला यूनिट दो मार्क्स का, दूसरा यूनिट चार मार्क्स का, तीसरा यूनिट छह मार्क्स का, चौथा यूनिट आठ मार्क्स का, ठीक है। और क्वेश्चन कौन कौन से आते हैं, कितने आते हैं, अभी बता दिया मैंने आपको। और पांचवा जो यूनिट है वो है वोकैबुलरी एंड ग्रामर, ठीक है, वोकैब और ग्रामर का पांचवा यूनिट है जो आपको कितने मार्क्स का आता है, पांच मार्क्स का आता है, ठीक है, आखिरी यूनिट है। और यहां से जो सवाल पूछते हैं वो क्या सवाल पूछते हैं भाई, यहां पर आपको तीन ऑब्जेक्टिव और एक दो मार्क्स का प्रश्न, यानी यहां से आएगा आपको थ्री एमसीक्यू, यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न तीन आएंगे आपको, और एक टू मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, एक टू मार्क्स का क्वेश्चन, वन क्वेश्चन जो रहेगा कितने मार्क्स का, टू मार्क्स का, ठीक है। तो भाई ग्रामर वाला है तो यहां पर ग्रामर बहुत पूछता है, जैसे अपोजिट वर्ड, विलोमार्थी शब्द, समानार्थी, सिनोनिम्स या पर्यायवाची जिसे हम कहते हैं, उस प्रकार के प्रश्न ऐसे पूछता है एक एक नंबर के, ठीक है। तो याद रखिएगा कि यहां पर तीन एमसीक्यू आएंगे जो ग्रामर ही होगा पूरी तरह से, और एक क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, इसमें आपको नोटिस लिखने, एप्लीकेशन लिखने या कुछ और ऐसा कुछ लिखने आ सकता है, तो वोकैब वाला रहेगा, शब्दों से रिलेटेड रहेगा, तो ध्यान में रखिएगा। तो इस प्रकार से आपके पांच यूनिट हो गई। Status of English in India दो मार्क्स की आती है, लिसनिंग एंड स्पीकिंग चार नंबर की आती है, रीडिंग छह नंबर की आती है, राइटिंग आठ नंबर की आती है, और आपका आखिरी जो यूनिट है पांचवा वोकैब एंड ग्रामर वो पांच नंबरों की आती है। तो मैंने यहां पर नंबर लिख दिए, प्रश्न लिख दिए, कितने अंकों की आती है बता दिया। टोटल यूनिट फाइव है, पास होने के लिए पच्चीस, टोटल पच्चीस का होता है, और पास होने के लिए आपको कम से कम यहां पर दस नंबर ग्यारह नंबर चाहिए होते हैं। पच्चीस में से आपको ग्यारह यहां पर लाने हैं ऑन पेपर, ठीक है, और बाकी प्रैक्टिकल मिला के आप पास हो जाते हैं। तो पच्चीस में से आपको अंक लेने रहेंगे टोटल ग्यारह, इलेवन मार्क्स में पास हो जाओगे। समय मिलेगा तीन घंटे। तो याद रखना, हल्के में मत लो इसको, सबसे कठिन विषय है, सबसे कठिन विषय है, बहुत लोग इसमें फेल होते हैं, सबसे ज्यादा सप्लीमेंट्री सिर्फ इसी विषय में लोगों को आती है, तो आपको बहुत ध्यान से इसको पढ़ना है। इसके मैंने बहुत से वीडियोस बनाए हुए हैं, live classes, offline video lecture, इतने सारे आपको मिलेंगे ना कि आप देख सकते हो। हंड्रेड के से ज्यादा व्यूज गए हैं एक एक वीडियो पर प्रोफेशनल इंग्लिश के जो मैंने वीडियो बनाए हैं, आप जाकर देख सकते हो। प्लेलिस्ट मिलेगी प्रोफेशनल इंग्लिश की प्लेलिस्ट सर्च करो, जैसे अभी वीडियो देख रहे हो तो वीडियो के नीचे नाम आ रहा होगा चैनल का Study Class, तो उस चैनल के नाम पे ऐसे क्लिक करोगे फट से चैनल पर पहुंच जाओगे।
तो वहां प्लेलिस्ट का ऑप्शन आएगा, साइड में प्लेलिस्ट आएगा, तो प्लेलिस्ट में सर्च करना प्रोफेशन इंग्लिश, प्रोफेशन इंग्लिश, जहां मिलेगा सर्च करना, ये वीडियो मिल जाएंगी लाइन से, पूरी वीडियो देख सकते हो। तो अगर आप इसका blueprint का पीडीएफ चाहते हो तो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी है, आप जाकर टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन ऑल पर करना ना भूलें। ऐसे और भी विषयों के blueprint के लिए, इन सब के लिए प्लेलिस्ट चेक करना और बने रहना चाहते हो, ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर रखो, कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, आप हमें दूसरे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि आप हमें फेसबुक, Instagram और टेलीग्राम पे फॉलो करना ना भूलें। हम हर जगह हैं।